आदाब अर्ज़ है, मैं हूँ नेहा खान और आप देख रहे हैं कौमी सियासत आप तक, आवाज़ आप ही की, आप तक पहुंचाएँगे हम।
वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में आप तक DIGITAL में। जैसे आप सभी को पता है कि महाराष्ट्र में आ, विधानसभा इलेक्शन आ, शुरू हो चुके हैं। विधानसभा इलेक्शन के प्रचार की धूम मची हुई है। ऐसे ही औरंगाबाद ज़िले में भी प्रचार की धूम है और इस धूम के बीच हम लोगों का क्या काम है कि आम जनता तक क्या चल रहा है क्षेत्र के अंदर। जैसे ये औरंगाबाद का पश्चिम क्षेत्र है, औरंगाबाद ज़िले को तीन आमदार है और तीन आमदार में से आज हम आए हैं यहाँ पे पश्चिम क्षेत्र में, पश्चिम हलके में, ये जानने के लिए कि पश्चिम में किसकी लड़त है, कौन कांटे की टक्कर पे लड़ रहा है और किसके तरफ ज़्यादा जनता का रुझान है। तो ऐसे ही हम अवधि मंडी एक एरिया है पश्चिम में, दौलताबाद के बगल में ये एरिया है अवधि मंडी, और यहाँ पे तकरीबन 300 वोटिंग कही जाती है, मतलब 300 लोगों की आबादी है यहाँ पर। और इन 300 आबादी के बीच में एक वृद्ध आश्रम है, पठान मैडम का वृद्ध आश्रम है, ये यहाँ पे चलाते हैं। अब इनसे बात करने की ख़ास वजह ये है कि ये सोशल वर्कर भी है और राजनीति का थोड़ा अनुभव इनको है, किस तरीके से जो है तो राजनीति में कौन बाजी मार सकता। इनका पूरा नाम मैं आपको बता दूं, शहनाज बाजी इनको कहते हैं यहाँ पे सब लोग। तो आइए उनसे बात करते। पहले मैं आपको यहाँ का इनका वृद्ध आश्रम बता दूं किस तरीके से इन्होंने बनाया है। और तकरीबन पता चला है कि 50 से ज़्यादा वृद्ध लोग जो है तो यहाँ पर रहते हैं, जिसका कोई चार्ज नहीं लिया जाता है, जिससे कोई पैसा नहीं लिया जाता है। पूरा जो है तो शहनाज बाजी अपने ख़र्चे से चलाती है और अपने ख़र्चे के ऊपर जो है तो इन बुज़ुर्गों की सेवा इन्होंने यहाँ पर करते हैं। तो आइए, अब आपने ये देख लिया, हम शहनाज बाजी से मुलाकात करते हैं, जानते हैं। बाजी, पहले हमें ये बताइए कि ये जो वृद्धाश्रम आपने शुरू किया, क्या कब आ, क्या सोच आ, आई थी कि मुझे ये शुरू करना चाहिए?
देखिए, मैं जिला परिषद समाज कल्याण में जॉब करती थी, तो इसी दौरान मैं सोशल वर्क भी करती थी।
हम्म,
तो कुछ ऐसी इसमें दौरान में मैंने ऐसे लोगों को देखा कि जिसके कोई रिलेटिव नहीं रहते या किसकी औलाद रहती वो नहीं संभालती है, ऐसे बुज़ुर्ग लोगों की बहुत परेशानी होती, उनकी फजीता होते हुए देखी। इसलिए मैंने वी आर एस ली। तो मैंने ये सोचा कि क्यों ना मैं वृद्धाश्रम खोलूँ, ताकि कुछ बुढ़े बुज़ुर्गों की सेवा करके कुछ उसमें नेकी कमाऊँ।
बिल्कुल, बुज़ुर्गों का सेवा हो जाए। बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल।
पैसा तो सब कोई कमाता है, लेकिन नेकी बहुत कम लोग कमाते हैं। तो उनकी सेवा का मौका मेरे को ऊपर वाले ने दिया और मैंने ये वृद्धाश्रम चालू किया।
तो बाजी, ये पूरा आप अपने खर्चे से पूरा चलाती है?
जी हाँ, मेरा वी आर एस का पैसा मिला था, उसमें मैंने ये ट्रस्ट का वृद्धाश्रम बनाई और मेरे खर्चे से मैं चला रही हूँ, किसी की भी अभी एक पैसे की भी मदद नहीं ली मैंने।
जी शुरुआत। मदद नहीं है। बाजी अगरचे अब थोड़ा राजनीति की तरफ पलटे तो आप राजनीति के अच्छे जानकार हैं और औरंगाबाद ज़िले में जो तरीके से प्रचार शुरू हो चुका है, हर कैंडिडेट जीत की होड़ में लगा हुआ है, तो ये जो हलका है ये औरंगाबाद पश्चिम में आता है, तो यहाँ पे आप किसको मानते हैं कि किस तरफ जनता का झुकाव है? यहाँ पे दो कैंडिडेट मैं बता दूँ जिसके जो आमने सामने हैं, एक संजय सिरसाट है जो तीन बार आमदार रह चुके हैं और एक राजू शिंदे है जो ऑलरेडी तीन से चार बार जो है तो कारपोरेटर भी रह चुके हैं। तो आप लोगों का झुकाव किस तरफ है, अगर मैं खा, खास मुस्लिम कम्युनिटी की बात करूँ तो?
देखिए, अभी तीन बार से तो हमने सिरसाट साहब को चुनकर लेकर आए, लेकिन अभी तक तो हमको कुछ उसमें ये नहीं हुआ। ये वृद्धाश्रम के ओपनिंग के टाइम में मैंने बाज़ाब्ता जाकर उनको ये कर इनवाइट करी थी, वहाँ पर फ़ोन पर भी बोली थी, लेकिन बड़े लोगों के काम को जाते हो, ऐसे गरीबों के इसमें नहीं जाते हो। हाँ। तो नेता वही होना चाहिए कि सामने वालों की उसको हमदर्दी, उसी की जो कर रहा उसका हौसला अफजाई, ऐसा करने वाला नेता होना, या फिर उसको ऐसा कोई अपने वार्ड में इनकी क्या अड़चन है, क्या समस्या है, इसकी जानकारी होना, इनसे लगाव होना, तो वैसा ही। अब मेरे हिसाब से अभी देखा जाए तो संजय शिंदे साहब की मैंने बहुत से कारनामे देखी वो करी, इसलिए आपके मेरा इरादा है कि मेरी कॉलोनी राजू शिंदे साहब के साथ। जी।
जी, तो ऐसा क्या आपको लगता है कि राजू शिंदे साहब का समर्थन करना चाहिए, क्यों ऐसा लगता है आपको?
देखिए, पहले उन कुछ नहीं होने के बावजूद भी उन्होंने हमारे एक फ़ोन पर आए। हाँ, हर मुसीबत में घाटी का हो कुछ भी हो, ऐसा कौन सा भी मसला हो तो खड़े रहे। तो हमने अब ये डिसाइड किया कि क्यों ना हम राजू शिंदे साहब को ही चुन कर लाए। हमारे कॉलोनी के तो पूरे मुस्लिम वोट और भील समाज भी सब उनको ही समर्थक है।
जी, आ, किस तरीके से विकास को देखते हैं आप, पिछले पंद्रह सालों में क्या विकास हुआ, क्या कहेंगे?
ये पंद्रह सालों में तो हमारे कुछ, मेरे को यहाँ पर सोलह सत्रह साल हो गए ये मोमिन आरिफ कॉलोनी में, लेकिन अभी तक एक पैसे का कुछ विकास नहीं हुआ। हाँ।
जी बिल्कुल, हम अभी आ रहे थे, रोड वगैरह भी ठीक बने हुए नहीं है।
रोड भी नहीं है, दरगाह का रोड भी नहीं है बरोबर, कुछ नहीं, और कॉलोनी के तो रोड का सवाल ही नहीं आता।
पीने के पानी की क्या?
पीने के पानी का भी कुछ नहीं, हम बोर खोदी हुई है, बोर पर ही हम सब ये करते हैं।
अच्छा, अगर राजू शिंदे साहब आते हैं तो आपका क्या मैसेज है राजू शिंदे जी के लिए, क्या आप उनसे काम लेना चाहेंगे यहाँ के एरिया के?
बस पानी का इंतज़ाम हो जाए और कुछ गरीबों का है तो ये रोड वगैरह ये वो कर दे, हमको कुछ ऐसा नहीं, लाइट वगैरह के खंबे का इंतज़ाम करा दे, बिजली के, बस।
बिजली। बिल्कुल बिल्कुल। जी चलेगा। तो ये हमारे साथ में पश्चिम में पश्चिम के रहवासी शहनाज बाजी मौजूद थे, उनसे बातचीत की हमने और बाकी इन्होंने जो कहा है आप सब जनता ने सुना है। और ये पश्चिम के जो लोग हैं, इनके रुझान किस तरफ है, वो हम आप तक के पहुंचाने का काम कर रहे हैं। और शहनाज बाजी एक सोशल वर्कर भी है और थोड़ा राजनीति का उनको अनुभव भी है, उस हिसाब से उन्होंने बात की हमारे से। और ये जो वृद्ध आश्रम है तो आप लोग यहाँ पर आ सकते हैं, ख़ुद अपने आँखों से देख सकते हैं। अगर कोई मदद करना चाहता है तो इनके ऑफिस यहीं पर मौजूद है, आप आकर मदद भी कर सकते हैं इनको, ताकि जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनको फ़ायदा पहुँच सके। तो मेरा चैनल आप देखते रहिए। मैं हूँ असगर अली।